नमस्कार, कैसे हैं सभी लोग? DSSSB के लिए सबकी उत्सुकता देख करके कि पढ़ने को तैयार हैं और जो भी मेरिट होगी आने वाले समय में उसको डिफेंड करने के लिए तैयार हैं बच्चे, उसका चैलेंज लेने के लिए बच्चे तैयार हैं, तो अच्छा लगा। और हमारे लिए भी ये कम से कम मोटिवेशनल हो गया कि आप पढ़ना चाहते हैं, अच्छा लग रहा है। तो चलिए वापस एक नई शुरुआत, हालांकि हम ये नई शुरुआत जो है NORCET का एग्जाम हो गया उसके दूसरे तीसरे दिन से ही कर चुके हैं। आप हमारे प्लेलिस्ट बना देंगे, हम जितने भी हमारी क्लासेज हैं DSSSB के लिए डेडिकेटेड जो क्लासेज हैं उसकी बहुत जल्दी प्लेलिस्ट बना दी जाएगी। और बहुत जल्दी का मतलब है कल परसों में बना देंगे, जहां पर आपको हमारी सारे सेशन जो हैं वो एक ही जगह पर कंपाइल्ड तरीके से मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये सेशन, जिसके अंदर हमने जो क्या पढ़ा है, परसेंटेज पढ़ा है, प्रॉफिट लॉस पढ़ा है, और नई चीज क्या, ratio and proportion. Ratio and proportion का जो बेसिक लेक्चर है हमने ऑलरेडी सेव किया हुआ है, ऑलरेडी हमने रिकॉर्ड किया हुआ है। हमारी क्लासेज जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा उसका, उसको भी study कीजिएगा आप, और साथ में इन क्वेश्चंस को भी study कीजिएगा। धीरे धीरे आप लोगों का कॉन्फिडेंस बिल्ड होता चला जाएगा। हम चाहते क्या हैं, हम ये चाहते हैं कि DSSSB के जितने भी सेक्शंस होंगे, 10 सेक्शंस होंगे 20-20 नंबर के, और हर एक सेक्शन में, चलो nursing का तो आप एक ही सेक्शन मान सकते हो 100 मार्क्स का, ये जो 5 सेक्शन होंगे इसके हर एक सेक्शन में हम हर बच्चे के मिनिमम इतने मार्क्स जो हैं वो सिक्योर कर दें, ताकि हर कोई ये कॉन्फिडेंट हो सके कि मेरा सिलेक्शन जो है वो निश्चित होना है और मैं भी दूसरे बच्चों की दौड़ में खड़ा हूं, उनकी लाइन में खड़ा हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये सेशन। क्वेश्चन क्या रीड करता है? क्वेश्चन रीड कर रहा है ratio of students in class A. एक क्लास ए, बी और सी में स्टूडेंट्स का जो रेशियो है वो 7 9 5 का है। हमने तुरंत जो है बड़े क्वेश्चंस उठा लिए हैं। बड़े का मतलब ये नहीं है कि दो दो चार चार मिनट लगेंगे, बड़े का मतलब ये है कि एडवांस क्वेश्चंस हैं, बेसिक्स के लिए आपको हमारा पहले का लेक्चर जो है वो देखना ही पड़ेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि ये चीजें समझ में नहीं आएंगी क्या, जी आएंगी, 100% आएंगी। और हमारी जो इजी ट्रिक्स हैं उनसे ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि ना आए। तीन क्लासेज हैं, उनके अंदर बच्चों का जो स्टूडेंट्स का जो रेशियो है वो 7 9 5 का रेशियो है। और if 40 students leave the class B, अगर बी क्लास से 40 स्टूडेंट्स निकल जाएं एंड ज्वाइन ए और ए को ज्वाइन कर लें, then the ratio becomes one is to one, यानी ए और बी में जो बच्चे हैं वो बराबर हो जाएंगे। What is the total number of the students in class A, B and C? समझिएगा क्या लिख रहा है एग्जामिनर आपको, ए बी सी। देखिए क्वेश्चंस जो हैं वो 20-20 सेकंड के भी नहीं है, हम बताएंगे आपको आराम से ताकि आपको चीजें समझ में आए, क्योंकि कुछ बच्चों की कंप्लेंट आई है सर आप थोड़ा ज-, उसी तरीके से बता दे रहे हो जैसे एग्जाम में करना है। तो चलिए कोई दिक्कत नहीं है, हमारे लिए आपका सिलेक्शन इंपॉर्टेंट है। ए बी सी रेशियो देख लीजिए ठीक से, सात नौ पांच, क्लास ए में सात, बी में नौ और सी में पांच, यही है, ये रेशियो है। क्लियर है? अब देखिएगा, मान लीजिए अब ये किसी न किसी के मल्टीपल में, हम अपने क्वेश्चंस में मिनिमली एक्स मानते हैं, मिनिमली एक्स मानते हैं, लेकिन यहां पर एक्स हम लगा देंगे और उससे जो मेथड है हमारा बहुत इजी भी हो जाएगा। रीजन क्या है, एक क्लास से चालीस बच्चे निकालने हैं, दूसरी क्लास में हमें डालने, इसका मतलब एक क्लास में सेवन एक्स बच्चे हैं, बी में नाइन एक्स हैं और सी में क्या है, फाइव एक्स हैं, ठीक है ना। और टोटल बच्चे कितने हो गए भाई, ये किसी न किसी का मल्टीपल है ना। मान लीजिए इनको दो से मल्टीप्लाई कर दें तो मान लो चौदह, अठारह और दस बच्चे हैं, यही होता है रेशियो का मतलब, यानी इसको दो दो से डिवाइड किया तो रेशियो यही आ गया। तीन से डिवाइड कर सकते हैं, ये एक्स की वैल्यू दो तीन चार पांच कुछ भी हो सकती है, वी डोंट नो, नहीं पता हमें, इसलिए हमने एक्स रख दी, मल्टीप्लाई है जी एक्स का। देखोगे इनका टोटल देखिएगा, टोटल कितना है, टोटल कितना आ रहा है भाई, सात नौ सोलह और पांच इक्कीस एक्स, राइट, क्लियर है। इसने क्या बोला कि बी क्लास से, क्लास बी से चालीस बच्चे निकाल दीजिए, चालीस बच्चे आपने निकाल दिए और ए में डाल दीजिए, तो ए में क्या हो गए, वो बच्चे प्लस हो गए, साफ सी बात है ना। बी के चालीस बच्चे माइनस हो गए, यानी अब क्या हुआ, क्लास ए में बच्चे और क्लास बी में बच्चे कितने हो गए, ए में उठा बी के बच्चे डाल दिए कितने, चालीस, तो प्लस हो गए। किसी को कोई ऑब्जेक्शन है क्या? बी क्लास में कितने हो गए जी बच्चे, माइनस हो गए, माइनस हो गए, ये हो गया, क्लियर है। और इनका रेशियो बता रखा है क्या, ए और बी का क्या बता रखा है, one is to one, clear है। किसी को कोई ऑब्जेक्शन? देखिए बहुत धीरे धीरे हम चीजें आराम से बता दे रहे हैं। ए बी सी का रेशियो था, टोटल ये इतने हैं, क्लास बी से चालीस बच्चे निकाल दिए, नाइन एक्स माइनस फोर्टी हो गए, क्लास ए में चालीस बच्चे डाल दिए, सेवन एक्स प्लस फोर्टी हो गए। और अब इनका अगर हम रेशियो देखें तो ये वन इज टू वन हो गया, ठीक है जी। अब आपसे क्या पूछ रहा है, total number of the students, total number of the students क्या है, ट्वेंटी वन एक्स है। आप एक्स की वैल्यू निकाल लीजिए, ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई कर देंगे, आ जाएगा आपके पास में, कोई दिक्कत नहीं जी। क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए अपनी स्टैंडर्ड मेथड, क्या होगा, नाइन एक्स माइनस फोर्टी, एक एक से मल्टीप्लाई करेंगे बराबर ही रहेगा, वन से मल्टीप्लाई करने का कोई मतलब ही नहीं निकला, सेवन एक्स प्लस फोर्टी।
एक्स एक्स को एक साइड ले आइए, टू एक्स, नाइन एक्स में से सेवन एक्स जाएगा, टू एक्स बचेगा, is equal to minus forty उधर जाकर के प्लस हो जाएगा, उधर ऑलरेडी प्लस है तो एटी हो गया, एक्स की वैल्यू जो है वो फोर्टी। एग्जाम्स में भी आप इसी तरीके से करेंगे क्या? जी नहीं, जितने ज्यादा आप एडवांस होते चले जाएंगे चीजें आपके दिमाग में चलेंगी, ये जो स्टेप्स हैं ऑलरेडी आपके दिमाग में चलेंगे, इस तरीके से नहीं करना पड़ेगा आपको। एक्स की वैल्यू फोर्टी, फोर्टी आ गई तो ट्वेंटी वन एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, इक्कीस चार चौरासी यानी आठ सौ चालीस। टोटल 840 स्टूडेंट्स जो हैं वो इस क्लास के अंदर हैं। अब आप किसी भी क्लास के स्टूडेंट्स की नंबर निकाल लीजिए, एक्स की वैल्यू आपके पास में क्या है, 40 है। क्लास ए के अंदर सात चौक अट्ठाईस, दो सौ अस्सी स्टूडेंट्स हैं। क्लास बी के अंदर क्या है, नौ चौक छत्तीस, तीन सौ साठ स्टूडेंट्स हैं। क्लास सी के अंदर पांच चौक बीस, दो सौ स्टूडेंट्स हैं। तीनों को जोड़ लीजिए, वही आ रहा है। जरूरी नहीं था कि ये आपको एक ही तीनों की क्लास का जो है टोटल नंबर पूछे, तीनों के नंबर हमने आपको अलग-अलग ब्रेकअप भी बता दिया, इससे निकाल करके पूरी क्लास का भी नंबर आपको बता दिया है। आपसे इवन क्वेश्चंस और तरीके से क्या-क्या पूछ सकता है, क्लास बी और सी में कितना डिफरेंस है जी, ये क्या है जी, वो क्या है जी, सारी चीजें कुछ भी आपको पूछ सकता है। ये हुआ एक तरीके का कन्वेंशनल मेथड, ठीक है जी, क्वेश्चंस को करने का कन्वेंशनल मेथड। क्या इसके अलावा और कोई शॉर्ट ट्रिक भी लगाई जा सकती है क्या? क्यों नहीं लगाई जा सकती भाई, क्या दिक्कत है? और कैसे होगा शॉर्ट ट्रिक से? ए, बी और सी। ए रेशियो देखिए सात नौ पांच का रेशियो। ए और बी की बात हो रही है तो कितना डिफरेंस है, दो रेशियो का डिफरेंस है। और ये रेशियो का डिफरेंस जो है एक्चुअल में कितना है, इसने 40 इधर से उठाए, 80 उधर जोड़े, ठीक है ना, 40 उधर जोड़ दिए, तो उसका मतलब तो अलग है, लेकिन ये डिफरेंस का मतलब आपको क्या कहता है कि क्या इनके बीच में 40 का डिफरेंस है क्या? जी नहीं, 40 इधर से उठा करके माइनस किए होते तो 40 होता ना, यानी कोई ये कहता कि बी में से 40 निकाल दें तब जाकर के इनका रेशियो वन is to one होगा, मतलब बराबर हो जाएंगे, तो ऐसा तो नहीं है। क्या किया इसने, 40 इसके लेकर के इसको दे दिए, 40 इससे निकाले इसमें प्लस किए, इसका मतलब 80 का डिफरेंस है। और जब आपके पास में आंसर आया था 280 ये था, 360 ये था, इसमें से 40 निकाले और इसमें प्लस कर दिए, समझ लो ना, इसका मतलब देखो डिफरेंस कितना इनके बीच में 80 का डिफरेंस है, तब 80 का डिफरेंस आया। इसका मतलब अब क्या हो रहा है इनका मतलब, हम आप ये सोचोगे साहब आपने उस क्वेश्चन को निकाल कर लिया, जी नहीं, आप इस क्वेश्चन को समझिएगा कि मेरे से आपने 40 रुपए लेकर के आपने अपने पास में रख लिए, अगर ये तो मेरी तरफ से माइनस किए होते तो 40 का डिफरेंस है, लेकिन वो आपको दे दिए तो आपके पास 40 प्लस हो गए, मेरे पास मेरे जो थे वो 40 रुपए कम हो गए ना, तो 80 का डिफरेंस है। यानी कि ये दो रेशियो जो है वो 80 के बराबर है, एक रेशियो जो है वो कितने के बराबर हो गया, 40 के बराबर हो गया।
कुछ भी निकाल लीजिए, सात रेशियो की वैल्यू निकाल लीजिए, नौ रेशियो की वैल्यू निकाल लीजिए, पाँच रेशियो की वैल्यू निकाल लीजिए, और टोटल स्टूडेंट्स जो हैं कितने हैं, 21 रेशियो है, तो 21 की वैल्यू निकाल लीजिए, इजी है। अब देखिए, और ये चीजें आपको कब जाकर के समझ में आएँगी, जब आप बेसिक्स समझेंगे। क्या जब बेसिक्स समझेंगे, और बेसिक्स हमने आपको प्रीवियस क्लासेज में बता रखा है, इसमें भी बताने की कोशिश करी है अक्स के साथ में, और ये रीजन ये था उसको बताने का कि तभी जाकर के आपका कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर होगा, अदरवाइज आपका ये डायरेक्टली अगर हम बताएँगे तो कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होने वाला चीजें। इसलिए हमने आपको कन्वेंशनल मेथड जो है वो, इसलिए हमने आपको जो है कन्वेंशनल मेथड यहाँ पर डिस्कस की है कि यहाँ पर एबीसी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये डी ट्रिपल एस बी का आया हुआ क्वेश्चन ही है। एबीसी, ए और बी की बात हो रही है, दो रेशियो का डिफरेंस है, और ये दो रेशियो का डिफरेंस कितने के बराबर है, कैसे अंदाजा लगा सकते हैं, बता रहा है क्लास में कि बी के 40 बच्चे आप उठा करके ए में बिठा दीजिए, इसका मतलब बी के बच्चे उठाए तो उतना तो डिफरेंस था ही था, प्लस वो इसमें ऐड कर दिए, इसका मतलब ये और ऐड हो गया, मतलब 80 के बराबर का इनका डिफरेंस है। एक रेशियो की वैल्यू 40 हो गई। तो अब देखिए टोटल रेशियो कितने हैं भाई, 21 है, 21 into forty is equal to इक्कीस चार चौरासी, आठ सौ चालीस, इजी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, price of an object is 760 after a discount of 20%। किसी ऑब्जेक्ट की, किसी चीज की प्राइस जो है वो 760 रुपए हो गई 20% डिस्काउंट देने के बाद में। What is the actual price? देखो वर्ड्स पे भी दिमाग रखना, यानी कि कोई 100 रुपए की जो चीज थी वो 20 रुपए का डिस्काउंट, 20% का डिस्काउंट देने के बाद में कितनी हो गई भाई, 80 रुपए की हो गई। ये क्या कह रहा है, what is the actual price, हमने यहां पर तो 100 माना उसको। अब इसको आप डिस्कस कीजिए, देखिए वो एक्चुअल में प्राइस क्या है, ये 100 रुपए वाली प्राइस हमें नहीं पता, उस पे 20% का डिस्काउंट दिया गया, जी दिया गया, और फिर कितने में बेचा गया, 760 रुपए में बेचा गया। कीजिए आप क्रॉस मल्टीप्लाई, क्या होगा जी, एक्स की वैल्यू आपके पास में आ जाएगी 80x is equal to कितना होगा, 760 इंटू हंड्रेड, एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी जी, 80 से डिवाइड कर लीजिएगा, नौ अट्ठा बहत्तर चार, और इधर से लीजिएगा आठ पंजे चालीस और जीरो, साढ़े नौ सौ रुपए की वो चीज की रेट जो है वो एक्चुअल में है। क्लियर है, साढ़े नौ सौ रुपए की वो रेट चीज जो है वो एक्चुअल में है। इस चीज को आप समझने की कोशिश कीजिए, हमने बार बार आपको बताया चीजें शायद आपको समझ में आनी चाहिए। सौ रुपए की चीज को जो है वो अस्सी रुपए में बेचा जा रहा है, तो कितने रुपए की चीज को सात सौ साठ रुपए में बेचा जा रहा है, ये चीज होगी ना। सौ रुपए की चीज को अस्सी रुपए में बेचा जा रहा है, तो what is the actual price, actual price कितनी है जिसको आपने सात सौ साठ रुपए में बेच दिया। ये कॉस्ट प्राइस थी, ये सेलिंग प्राइस है, ठीक है। ये कॉस्ट प्राइस हमें पूछा है इसने, एक्चुअल में सेलिंग प्राइस इसने बता रखी है, क्लियर सी बात है। इसका मतलब क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, आपके पास में एक्स की वैल्यू जो आएगी वो एक्चुअल में आपके पास में आ जाएगी। आपसे ये भी पूछ सकता है कि ये 20% जो है वो किसके इक्विवेलेंट है, आपने कैसे निकालोगे भाई उसको। आपके पास में साढ़े नौ सौ की रेट आ गई ये, और ये 760 आ गए, डिफरेंस देखिए आपको कितना है भाई इनके अंदर, वो उसका परसेंटेज निकाल लीजिएगा, इजी है सब कुछ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what should be subtracted from P and the same added to Q so that the net ratio becomes one is to five. Options देख करके घबरा मत जाना, बहुत इजी क्वेश्चन है। ये पूछ रहा है कि P में से क्या घटाएं और सेम Q में जोड़ दें ताकि रेशियो जो है वन इज टू फाइव हो जाए। P की बात हो रही है, Q की बात हो रही है, और क्यों हो रही है सबको पता है कि DSSSB का एग्जाम आने वाला है। P से क्या किया, कुछ माइनस कर दिया, क्या माइनस कर दिया भाई, x minus कर दिया, और उसी x को कि, उतना ही x किसने, उतनी वैल्यू किसमें जोड़ दी, Q में जोड़ दी, तब इनका रेशियो क्या हो गया, वन इज टू फाइव का हो गया। अब क्या पूछ रहा है आपको कि ये कितना जोड़ा और कितना घटाया गया, x जोड़ा या x घटाया गया ना। कीजिए क्रॉस मल्टीप्लाई, नहीं मिलेंगी ऐसी चीजें आपको कहीं भाई, कीजिए ना क्रॉस मल्टीप्लाई, एक से मल्टीप्लाई कीजिए तो q plus x रह गया और इज इक्वल टू पांच से मल्टीप्लाई करो तो पांच पहले p से मल्टीप्लाई होगा, फिर पांच x से मल्टीप्लाई होगा, कंफ्यूज मत होना। X को इधर ले आइए भाई, ये x तो इधर था ही, वो इधर आ गया, तो x प्लस फाइव एक्स कितना हो जाएगा भाई, सिक्स एक्स हो जाएगा, ये लिख दीजिएगा। फाइव पी ये है ही, फाइव पी माइनस क्यू इधर आ जाएगा तो क्यू माइनस ही होगा ना, क्यू माइनस हो गया, x की वैल्यू क्या आ गई भाई, five P minus Q upon six, यानी कि P में से five P minus Q upon six P में से घटाया जाए और इतना ही उधर जोड़ा जाए तो क्या हो जाएगा, रेशियो जो है इनका वन इज टू फाइव हो जाएगा। और देखिएगा आपका आंसर यहां पर करेक्ट है। कुछ नहीं करना था भाई आपको इस क्वेश्चन में, बहुत इजी क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है, P और Q, P में क्या ऐड, P में से क्या माइनस करें, X माइनस करें, वही चीज Q X में जोड़ दीजिए, जोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, जितना माइनस किया उतना उधर जोड़ दिया। रेशियो क्या हो गया जी, वन इज टू फाइव हो गया। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा Q plus X। कोई पूछेगा कि आपने इधर इसको क्यों नहीं लिखा भाई, five P minus five X लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है भाई, Q plus X, ठीक है जी, x को इधर रख लीजिए, माइनस फाइव एक्स और minus x is equal to Q minus five P आ गया, ठीक है जी, माइनस माइनस प्लस होंगे तो minus six X is equal to Q minus five P. हम x की वैल्यू तो प्लस में चाह रहे हैं तो निशान बदलिए, इसको प्लस कर दिया, इसको माइनस कर दिया, इसको प्लस कर दिया, तो x की वैल्यू क्या आ गई, five P minus Q upon six. Answer वही है। हम चाहते हैं कि आने वाले समय में, और हम क्यों चाह रहे हैं भाई, किसी किसी को एक चीज समझ में आ रही है क्या कि nursing पढ़ी है, nursing पढ़ाई है और हम मैथ रीजनिंग पे ज्यादा जोर क्यों दे रहे हैं? एक तो मार्क्स को स्कोर करना चाह रहे हैं, और मैथ्स के लिए आप अपने ब्रेन को जितना ज्यादा खोलोगे ना, मैथ्स के लिए ब्रेन को जितना ज्यादा खोलोगे हर जगह पर आपके चीज काम में आएगी। क्योंकि अब ये कोई लिखी पढ़ी बातें नहीं बता रहे हैं, काफी जगह पर लिखी भी है कि ये ब्रेन जो है ना एग्जैक्टली, एग्जैक्टली पैराशूट की तरह से काम करता है।
तभी काम करेगा जब ये खुलेगा, और खोलने के लिए मैथ्स भी चाहिए, रीजनिंग भी चाहिए, सोचने समझने की शक्ति जो है आपको दौड़ानी पड़ेगी। काफी बच्चे क्या सोचते हैं कि साहब मुझे तो मैथ्स आती नहीं, बंद करके रखी हुई है, हम 20 नंबर और कहीं कंपनसेट करेंगे। जी नहीं, बहुत पीछे हो जाओगे। और करोगे ना प्रैक्टिस, एक बार कीजिए, दो बार कीजिए, नहीं समझ में आ रहा तीसरे बार कीजिए, समझ में आएगा भाई, कोई बड़ी बात नहीं है। आप हमसे भी बेटर, आप हमसे भी कोई बेटर मेथड जो है वो डेरिवेट कर लें, कोई बड़ी बात नहीं है। जैसे ही आपकी चीजें क्लियर हो जाएंगी आप इनसे भी बेहतर करने लग जाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, study the following pie chart carefully and answer the question. One month expenditure of family is depicted in pie chart. What is the ratio of central angles in fields of education and food? पता नहीं ये पाई चार्ट यहां पर क्यों नहीं दिखा भाई, शायद वो ब्लैक ब्लैक हो गया है, इस वजह से शायद यहां पर ये है तो सही, शायद कहीं ना कहीं या दिखा नहीं है, शायद हम इसको वो नहीं कर पाए। लेकिन जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे, सेशन देख रहे होंगे ना, तो आपको नजर आएगा, हम इंतजाम कर देंगे इसका, ठीक है, तो कोई बात नहीं। ये यहां पर एक पाई चार्ट बना हुआ है भाई, ठीक है ना, यहां पर एक ये पाई चार्ट बना हुआ है और इसमें मंथली एक्सपेंडिचर लिखा हुआ आपकी फैमिली का, ठीक है ना, और इसको एंगल्स के हिसाब से ही क्या कर रखा है, ऐसे कर रखा है, दिख रहा होगा अभी, है ना, हम वर्चुअली बता रहे हैं आपको पढ़ाते समय तो, लेकिन जैसे ही ये एडिटिंग होगी इसकी तब आपको नजर आएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब आपसे पूछ रहा है ये एजुकेशन और फूड का रेशियो पूछ रहा है आपसे, एजुकेशन और फूड का रेशियो। देखिए आप यहां पर पाई चार्ट में एजुकेशन का परसेंटेज कितना दिखा रहा है, 15% दिखा रहा है, फूड का परसेंटेज कितना दिखा रहा है, 25% दिखा रहा है। इसने एक बात डाल दी अंदर में, क्या डाल दिया कि सेंट्रल एंगल्स कि यानी एंगल्स, तो इस बिंदु पे बनने वाले टोटल एंगल्स क्या है, इतनी सारी चीजें दिखा रखी है, देखो पेट्रोल वगैरह सबको दिखा रखा है इसने, तो सारे के सारे जो परसेंटेज निकाले उस एंगल के निकाले हैं। तो क्या हमें उस एंगल से पहले वो एंगल की वैल्यू निकाल करके बाद में इसकी जरूरत है क्या? जी नहीं है। लेकिन कोई बच्चा बोले कि क्यों नहीं है, तो दिखा देते हैं भाई इतने सारे एंगल्स बने हुए ना, सब उसी 360 पे बने हुए हैं, सब के सब उस 360 का पार्ट है। तो देखिए अगर आप आपसे एजुकेशन और फूड का ही तो रेशियो पूछ रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं, एजुकेशन का एंगल निकाल लेते हैं 15%, किसका भाई 360 एंगल का, राइट। इसको हम ऐसे लिख लें 360 का 15%, ठीक है ना, इजी रहेगा देखना भी करने में ना भी। ये 360 का 25%, किसी को कोई ऑब्जेक्शन है क्या? 100 नीचे 100 नीचे, 360 ऊपर 360 ऊपर, एग्जैक्टली 15 और 25 ही आ गया अभी। 15 और 25 का रेशियो क्या होगा जी? सिंपल कर सकते हैं क्या? जी कर सकते हैं, 5 से डिवाइड हो रहे हैं दोनों के दोनों, 5 तीन पंद्रह और पचम पच्चीस, तीन पांच, तीन पांच आंसर हमारा यहां पर आ गया। बहुत इजी क्वेश्चन है, यहां पर पता नहीं पाई चार्ट क्यों नहीं यहां पर वो हुआ था हम, लेकिन आपको सामने नजर आएगा, अब जब आप क्लास देख रहे हैं तो आपको नजर आ रहा है।
ठीक है, तो यहाँ पर आप ये मत सोचिएगा कि 360 और ये निकालने के चक्कर में बैठ जाएँ, लेकिन फिर भी कोई दिक्कत नहीं, अगर कंफ्यूज हो रहे हैं तो कर भी लेना है चीजें, क्योंकि वो एक ही चीज पर बेस्ड है ना। 360 के एंगल के का 15% एजुकेशन पे खर्च हो रहा है और 360 के एंगल का पंद्रह परसेंट, पच्चीस परसेंट जो फूड पे दिखा रखा आपने, तो ये तो चीजें कट जाएँगी ऑटोमेटिकली। 15-25 का रहेगा, आपको परसेंटेज का रेशियो निकालना है और आ जाएगा आपका आंसर क्लियरली। यहाँ पर दिख रहा है आपको चार्ट, लेकिन नजर नहीं आ रहा होगा क्या लिखा हुआ है, कोई बात नहीं भाई। क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, क्वेश्चन देखिए भाई। Next, study the following graphs carefully and answer the question that follow. Number of candidates appeared and passed in DSSSB nursing officer in 2019 from 4 different cities is depicted in graph given. What is the total pass percentage in DSSSB nursing officer 2019 in all cities? ये SBI PO को DSSSB nursing officer क्यों बना दिया जी, निकल गया ऐसे ही, कोई बात नहीं, ऐसे ही बोला गया, अच्छा लगता है, शायद आपको भी अच्छा लगना चाहिए, कोई इश्यू नहीं है। अब ये ग्राफ तो ऐसा भैया मैडम ने पता नहीं कहाँ से छाप के दिया है जी, नंबर ही नहीं, नजर ही नहीं आ रहे मुझे भी, है ना, लेकिन लगाएँगे तुक्का भी क्या है ये नंबर, देखते हैं, ठीक है ना। ये पास होने वाले स्टूडेंट्स का नंबर है। नागपुर के 365 हैं, पुणे के जो है 875 है शायद, दिल्ली के 1260 हैं और इंदौर के जो हैं वो 600 कैंडिडेट्स जो हैं पास हुए हैं। ये 5000 अपीयर हुए, इससे साढ़े बारह यहां से, 20000 यहां से, साढ़े तीन हजार यहां से। क्लियर है? टोटल अपीयर होने वाले स्टूडेंट्स का, पास होने वाले, टोटल पास होने वाले स्टूडेंट्स का, अपीयर हुए स्टूडेंट्स का परसेंटेज क्या है? तो परसेंटेज हम कैसे निकालते हैं? पास कितने हुए जी? 365, 875, 1260, हिंदी पे आ गए जितनी थी हिंदी हमारी, और ये नेक्स्ट जो है वो 600। क्लियर है? 10, 1, 7, 14 और 26, 2, 8, 10, 18, 21, 1, 3, 3100 स्टूडेंट्स जो हैं, कैंडिडेट्स जो हैं वो पास हो गए। कितने में से हो गए जी? देखिएगा, 5000, साढ़े सत्रह, साढ़े सैंतीस, अड़तीस और तीन इकतालीस, इकतालीस हजार में से इकतीस सौ इकतालीस हजार का कितना परसेंटेज है निकाल लीजिएगा। एग्जामिनर ऐसे क्वेश्चंस क्यों देता है भाई? आपको परेशान करने के लिए। कोई भी एग्जाम, कोई भी एग्जाम आपके सिलेक्शन के लिए नहीं रखा जाता, कोई भी एग्जाम जो है वो आपको एलिमिनेट करने के लिए रखा जाता है। परीक्षाएँ जो हैं कभी भी सिलेक्शन के लिए नहीं होती, परीक्षाएँ हमेशा एलिमिनेशन के लिए होती हैं। देखते हो ना आप टीवी पे रियलिटी शोज, तो परीक्षाएँ जो है वो, वोटिंग जो है वो एलिमिनेशन के लिए होती है, ना कि टॉप पोजीशन में पहुँचाने के लिए। टॉप पोजीशन में अपने आप पहुँच जाएँगे, एलिमिनेट हो जाएँगे। तो, तो यहाँ पर आपको एलिमिनेट नहीं होना है भाई, आपको जो काम करना है ना वो एलिमिनेट नहीं होना। एग्जामिनर पूरा ट्राई कर रहा है, देखो इतनी जो ज्यादा चीजें आपको दे दी, देखो ये पास हुए स्टूडेंट्स है ना इस कलर में, ये अपीयर वाले स्टूडेंट्स है, तो ये पास हुए स्टूडेंट्स इनको प्लस कीजिए पहले, फिर अपीयर वालों को प्लस कीजिए, फिर उनका परसेंटेज निकालिए। भाई कौन पूछेगा आपको डायरेक्टली कि इकतीस सौ का, इकतीस सौ जो है इकतालीस हजार का कितना परसेंटेज है, पूछ भी लेता है वैसे डी ट्रिपल एस बी। एक क्वेश्चन और देखेंगे, rates of apple increase from 50 rupees per KG to 75 per KG. The home maker needs to reduce how much consumption so that the expenditure remains same. DSSSB के हर दूसरे एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि रेट बढ़ गए या रेट कम हो गए। भारत में महंगाई लंबे समय से बढ़ी रही है, कम तो नहीं हो रही। रेट बढ़ गए या रेट कम हो गए तो क्या किया जाए, कंजप्शन कम कर दिया जाए कि एक्सपेंडिचर उतना ही रहे। क्या किया गया भाई, रेट जो है वो कितना है, फिर देखिएगा कंजप्शन कितना है, फिर देखिएगा कि एक्सपेंडिचर कितना हो रहा था। पहले रेट देखिए पचास रुपए पर केजी के सेब थे, सौ किलो खा जा रहे थे घर में। इतना सेब कौन खाता है भाई, खाता है क्या कोई? मतलब पचास पाँच सौ किलो सेब, कोई बात नहीं, हमें अपनी चीजों से मतलब है। तो टोटल एक्सपेंडिचर कितना हो गया अभी, पचास रुपए पर केजी की सेब के सौ केजी के रेट क्या हो गए अभी, पांच हजार हो गए। इसका मतलब महीने में पांच हजार का एप्पल खाया जा रहा था घर में। अब ये वाली जो रेट है वो सेवेंटी फाइव की हो गई, ठीक है ना। कंजप्शन क्या करना है, कम या ज्यादा करना है, तो हम कंजप्शन ऑब्वियस सी बात है कम ही करना पड़ेगा ना। तो लोग क्या बताते हैं आपको, सौ माइनस एक्स, यानी सौ था तो अब एक्स कम कर देंगे, नहीं पढ़िए थोड़ा सा ना लेंदी हो जाएगा और करोगे भी तो बुरा नहीं है। हम कहेंगे कि साहब एक्स कंजप्शन कर लेते हैं, बाद में कर लेंगे माइनस, वो ज्यादा इजी रहेगा, ठीक है ना। यहां पर इस क्वेश्चन में हो सकता है थोड़ा पर्टिकुलरली आपको अजीब सा लगे, लेकिन एग्जाम्स में लगभग ये भी DSSSB का क्वेश्चन है, लेकिन आप आपका जो है ना एनालिसिस करने का तरीका है ना जो ना, आप बहुत ज्यादा एडवांस हो जाओगे आने वाले समय में। कि हमने कहा कि 75 का रेट हो गया तो कंजप्शन जो है एक्स कर दिया सौ की जगह पर, हम देख लेंगे सौ से कितना डिफरेंस हो गया, माइनस कर लेंगे लास्ट में। लेकिन अभी भी एक्सपेंडिचर तो उतना ही हो रहा है ना, एक्सपेंडिचर तो उतना ही रखना है। एग्जामिनर ने बोला भाई, DSSSB ने बोला कि एग्जाम, एग्जाम्पशन आपको उतना ही रखना है, सॉरी एक्सपेंडिचर जो है वो उतना ही रखना है आपको। तो भाई 75 को आप एक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो ही 5000 आना चाहिए ना, तो एक्स की वैल्यू तो आ गई आपके पास में। कैसे भाई, 5000 को 75 से डिवाइड कर दीजिए, पच्चीस तीन पचहत्तर, पच्चीस दूना सौ, दो सौ बटा तीन एक्स की वैल्यू आ गई भाई। 200 में 3 का भाग दोगे तो आएगा छियासठ पॉइंट छह सात छह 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 ऐसे आएगा। पहले कंजप्शन सौ हो रहा था, अब कंजप्शन कितना कर देना भाई, छियासठ पॉइंट छह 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 कर देना है। इसका मतलब कि कम कितना कर दिया, सौ में से छियासठ माइनस करोगे तो तैंतीस पॉइंट तीन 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 या इस, ऐसे, उसमें भिन्न में आता है तो क्या आ जाएगा जी, तैंतीस से एक बटा दो आ जाएगा। कैसे लिखा हुआ है जी, तैंतीस, सॉरी तैंतीस से एक बटा तीन आ जाएगा। कहाँ लिखा भाई, तैंतीस से एक बटा तीन परसेंट आ जाएगा ये।
आपने अगर इसको 100 माइनस एक्स कर लिया होता तो आपके पास में एग्जैक्टली कितनी प्राइस आ जाती, 33.33 आ जाती। आप समझ सकते हो, चीजें समझने की कोशिश करोगे तो बार बार ये चीजें क्लियर हो जाएंगी, बार बार समझोगे तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। When five goods are sold for rupees one, यानी कि ये क्या दे रखी भाई, सेलिंग प्राइस दे रखी है किसी चीज की, और सेलिंग प्राइस को इस, इस तरीके की जब चीजें लिखी होती है ना तो कंफ्यूजिंग हो जाता है हमारे लिए। हमने आपको बहुत अच्छे से बताया कि एक रुपए की पांच चीज, एक रुपए की तीन चीज, एक रुपए की बारह संतरा, संतरा ये वाली नहीं भाई जो छोटी छोटी टॉफी आती थी, और वो तो अब तो आती भी नहीं है बारह तो, ठीक है ना। तो सेलिंग प्राइस एक रुपए की इतनी, तो उसको आपको सेलिंग प्राइस या कॉस्ट प्राइस अगर ऐसी दे रखी हो तो कैसे लिखना है, अरे पैसे ऊपर लिखो ना भाई, एक रुपया ऊपर अपॉन कितनी दी जा रही है पांच, तो पांच आ गया। ऐसे ही लिखना है आपको, कंफ्यूज होने की जरूरत ही नहीं है। ये चीजें हम आपको बता देंगे तो कहीं दुनिया में आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं भाई। और ये क्या थी, selling price, sold selling price एक रुपए की पांच, इसका मतलब क्या है, एक रुपए की पांच, क्लियर है, एक रुपए की पांच बेची जा रही है। And there is loss of twenty percent, twenty five percent, यानी पच्चीस परसेंट का लॉस हो रहा है, तो भी सेलिंग प्राइस एक और रख सकते हैं, एक कॉस्ट प्राइस, ठीक है ना जी। अब इस क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे कि कॉस्ट प्राइस अगर सौ है तो सेलिंग प्राइस कितनी हो रही है भाई, पच्चीस परसेंट का लॉस हो रहा है ना, तो पचहत्तर रुपए। भाई पच्चीस परसेंट का लॉस कब होगा, जब सौ रुपए की चीज को आप खरीद करके पचहत्तर रुपए में बेच दोगे तभी तो लॉस होगा ना। आठ दस लाख रुपए का यहां पर खर्च करके कुछ भी नहीं कमाया जाए तो लॉस ही होगा ना। लॉस नहीं है भाई, बहुत बड़ा प्रॉफिट होने वाला है, बहुत बड़ा। प्रोफेशन में अच्छे लोग आएंगे, राइवलरी प्रोफेशन को कंपटीशन देने वाले लोग आएंगे, हमें बहुत अच्छा लगेगा। और जो प्रॉफिट परसेंटेज है ना वो निकलवाएंगे आप लोगों से बाद में, दो चार साल बाद में, कि भाई कितना प्रॉफिट हो रहा है जी हमें, ठीक है ना। और ये सेलिंग प्राइस जो है कितनी दे रखी है एक्चुअल में, एक रुपए की पांच। किसी को कोई कंफ्यूजन है क्या? ये चीज हमने ऑलरेडी बताई है, यहाँ पर कॉस्ट प्राइस दे रखी है, सेलिंग प्राइस, कॉस्ट प्राइस का मतलब सौ रुपए की चीज को पचहत्तर रुपए में बेचा जा रहा है। इसने बोला पच्चीस परसेंट घाटे में बेचा जा रहा है, तो हमने अपनी लैंग्वेज में लिख दिया इसको, सौ रुपए की चीज को पचहत्तर रुपए में बेचा जा रहा है। और बेचा एक्चुअल में कैसे जा रहा है, एक रुपए में पांच बेची जा रही है। अब पूछ रहा है कि भाई how many goods should should be sold for rupee one to gain twenty five percent, twenty five percent profit. अब मन में लालच जागा तो कह रहा है कि सौ रुपए की चीज को आप पच्चीस परसेंट प्रॉफिट के साथ में बेचिए, मतलब आप एक सौ पच्चीस रुपए में बेचिए, तब एक रुपए की कितनी चीज आप दोगे, ठीक है ना। तो एक बटा एक्स लिखने की जरूरत नहीं, हमने पहले भी बताया, आप लिख सकते हो, आपका आंसर आ जाएगा वैसे भी, ठीक है ना। तो ये कितने रुपए में आपको बेचना पड़ेगा जी, अक्स रुपए में बेच देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। को सेलिंग प्राइस जो है अक्स रुपए रख लेते हैं, आ गया जी आपको, इससे तो कोई मतलब ही नहीं है। सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस का आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, seventy five x is equal to one twenty five into one five, पाँच से कट गया भाई पच्चीस, पच्चीस पाँच, एक सौ पच्चीस होता है। एक्स की वैल्यू क्या आ गई भाई? पच्चीस बट्टा पचहत्तर, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस तीन पचहत्तर। एक बट्टा तीन का मतलब क्या है? अभी सिखाया आपको, एक रुपए में तीन चीजें, एक रुपए में तीन चीजें आप बेचोगे तो फायदा होगा भाई। पहले एक रुपए में ज्यादा दे दे रहे थे आप तो घाटा हो रहा था, थोड़ा सा कम दो भाई बेचने में, ठीक है ना। तो एक रुपए में तीन चीजें दोगे तो क्या होगा, पच्चीस परसेंट प्रॉफिट हो जाएगा। क्वेश्चन को बार बार समझिएगा, बड़ी जल्दी देखिए आपको एग्जाम में किस तरीके से करोगे समझ में आ जाएगा। बोल रहा है कि बीस परसेंट के घाटे के साथ में बेची जा रही है, तब एक रुपए की पांच दे रहा था वो, तो कॉस्ट प्राइस यानी सौ रुपए थी, तो सेलिंग प्राइस जो क्या है पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट माइनस है तो सेलिंग प्राइस पचहत्तर हो गई। और एक्चुअल में सेलिंग प्राइस क्या रख रखी है उसने, एक रुपए की पांच, कॉस्ट प्राइस वही सौ है, तो बोल रहा है कि पच्चीस परसेंट प्रॉफिट के साथ बेचो तो एक सौ पच्चीस रुपए में बेचिए, तो ये कितने में बेचोगे जी आप, एक्स की वैल्यू आप निकाल लीजिए, बहुत सिंपल है। नहीं समझ में आ रहा वापस देखिए, नहीं समझ में आ रहा वापस देखिए। देखिए हर एक चीज़ के ना प्रोज और कॉन्स होते हैं, फायदे और नुकसान होते हैं, लाभ और हानि हर एक चीज़ का होता है। हमारी इन रिकॉर्डेड क्लासेज का आपको सबसे बड़ा फायदा क्या है, देखो यही क्लासेज आप सोचिए कि ऑफलाइन क्लासेज चल रही होती, हमने बता दिया घर जाकर के सब कुछ गुमसुम। यहाँ पर एक बार आपको समझ में आ गया, दो दिन बाद भूल भी जाते हैं, क्लास रिकॉर्ड है, हम कभी भी प्राइवेट नहीं करेंगे इनको, आपके लिए हमेशा सारी चीज़ें ऐसे ही अवेलेबल रहने वाली है। कुछ भी कन्फ्यूजन हुआ वापस आकर के देख लिया, ये चीज़ सबसे बड़ा फायदा ये बार बार रिपीट कर सकते हो, देख देख करके आप चीज़ों को बार बार रिवाइज कर सकते हो। ऑफलाइन क्लासेज में नहीं किया जा सकता, हमको नुकसान नहीं गिना रहे हैं उनके, हम कोई ऑफलाइन में पढ़ रहा है उन बच्चों के नुकसान नहीं गिना रहे हैं भाई कि ऑफलाइन क्लासेज खराब है, जी नहीं, हम ऐसा नहीं कह रहे हैं, लेकिन हम अपने फायदे गिना रहे हैं, आपको इन क्लासेज के फायदे बता रहे हैं जिससे आपको DSSSB में पूरा पूरा प्रॉफिट मिल सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ratio of students getting pass and fail in examination is twenty five to four, यानी कि कोई एग्जाम में जो पास और फेल होने वाले स्टूडेंट्स का जो रेशियो है वो क्या है, 25 और 4 का रेशियो है। 25 स्टूडेंट पास हो रहे हैं, 4 स्टूडेंट, हर 25 स्टूडेंट पे 4 बच्चे जो हैं वो क्या हो जा रहे हैं, फेल हो जा रहे हैं। 25 पास, 4 बच्चे fail. If one more student attends the exam, अगर एक और ज्यादा स्टूडेंट, इस समय हमने मान लिया कि टोटल स्टूडेंट्स जो हैं वो कितने हैं, एक्स हैं। अब क्या कह रहा है कि टोटल स्टूडेंट एक ज्यादा बढ़ा दें, ये एक्स प्लस वन कर दिया, टोटल स्टूडेंट जो है ना एक नंबर ज्यादा बढ़ा दिया हमने, तो क्या हुआ, failed students gets less by three, ये जो फेल होने वाले जो स्टूडेंट्स है ना वो 3 कम हो जाएंगे और रेशियो क्या हो जाएगा, 22 3 का हो जाएगा, मतलब पास होने वाले 22 हो जाएंगे, फेल होने वाले 3 हो जाएंगे, और जो फेल होने वाले स्टूडेंट्स है ना ये और ये, इनमें एक्चुअल में डिफरेंस कितना हो जाएगा, 3 का हो जाएगा। फेल वाले स्टूडेंट्स कितने हैं जी, fail students upon total ratio कितना होता है भाई, देखोगे आप प्रीवियस क्लासेज में, fail students upon total ratio कितना हो गया जी, 29, किसका, एक्स का four x minus twenty, four x upon twenty nine minus दूसरा देखिए आप, फेल होने वाले ये वाले स्टूडेंट्स कितने हैं जी? थ्री। किसके जी? एक्स प्लस वन के टोटल स्टूडेंट्स यही हैं। टोटल कितना है जी इनका रेशियो? पच्चीस। ये बता रहा है इनका डिफरेंस जो है कितना है जी? तीन के बराबर है। कितना है जी? तीन के बराबर है। तो पूछ रहा है how many students are there attending the examination, कितने स्टूडेंट्स एग्जाम अटेंड कर रहे हैं, एक्स कर रहे हैं। इससे एक्स की वैल्यू निकालिएगा और हमें भी बताइएगा। इससे एक्स की वैल्यू निकालिएगा और हमें भी बताइएगा कमेंट बॉक्स में लिख करके कि एक्स की वैल्यू क्या आ रही है। क्या कह रहा है भाई एग्जामिनर, इन चीजों को देख देख करके, क्वेश्चंस को देख करके एक परसेंट भी स्ट्रेस मत लेना भाई कि भाई ये इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं क्या। यस, यही DSSSB क्या है क्वेश्चन है। रेशियो और प्रोपोर्शन में थोड़ा सा ध्यान रखने वाली चीजें हैं। ये बोल रहा है पास होने वाले स्टूडेंट्स पच्चीस का रेशियो है, फेल होने वालों का चार है, टोटल हमने एक्स मान लिया। पास होने वालों का अगर एक स्टूडेंट बढ़ा दिया जाए तो ये जो रेशियो है वो क्या हो जाएगा, बाईस तीन का हो जाएगा। और इन फेल होने वाले स्टूडेंट्स में जो गैप है वो किसका आ जाएगा, तीन आ जाएगा। तो यहां पर फेल होने वाले स्टूडेंट्स कितना है, चार, किसका, एक्स का अपॉन ट्वेंटी पूरा रेशियो, ठीक है ना, चार खुद का रेशियो अपॉन पूरा रेशियो इंटू किसका भाई, एक्स का। ये तीन पूरे स्टूडेंट्स कितने, एक्स प्लस वन है अपॉन क्या है भाई, पच्चीस है। इनका डिफरेंस जो है किसके बराबर है, तीन के बराबर है। एक्स की वैल्यू निकाल लीजिएगा, एक्स वही वैल्यू है, एक्स की वैल्यू वही होगी जो कि पूरे पूरे स्टूडेंट्स होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, person saved one fifty rupees after discount of twenty five percent, पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट मिला तो डेढ़ सौ रुपए बचे। इसका मतलब दोनों के दोनों डिस्काउंट है, एक परसेंटेज में है, एक रुपयों में है। पच्चीस परसेंट जो है वो डेढ़ सौ के बराबर है। ऑन मार्क्ड प्राइस, जो शर्ट पे छपी हुई है price, how much has been paid for the shirt, shirt के लिए कितना पे किया गया। देखिए दो तीन तरीकों से इस क्वेश्चन को ना। अब क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन में आप इधर उधर देखने की कोई जरूरत ही नहीं है। इसने बोला, हमने पहले ही बोल दिया आपको, जो डिस्काउंट है वो ऑब्वियस सी बात है वही अमाउंट है ना जो आप सेव करोगे, यानी कि पच्चीस परसेंट डिस्काउंट जो है वो किसके बराबर है, किसके बराबर है भाई, डेढ़ सौ रुपए के बराबर है। इसमें समझ में आ गई क्या आपको चीज? पच्चीस परसेंट जो डिस्काउंट है वो डेढ़ सौ रुपए के बराबर है, तो एक परसेंट डिस्काउंट जो है वो किसके बराबर हो गया भाई, पच-, एक डेढ़ सौ बटा पच्चीस हो गया। अब प-, क्या पूछ रहे हैं आपने, पे कितना किया उसके लिए, how much has been paid, कितना पे किया भाई, पचहत्तर परसेंट पेड किया, पे किया ना, पचहत्तर परसेंट की वैल्यू निकालेंगे, पचहत्तर, सौ परसेंट थोड़ा ना पे किया। आपसे अगर पूछा जाए एक्चुअल वैल्यू कितनी थी तो सौ लिख लेते, पे कितना किया गया सेवेंटी फाइव, तो डेढ़ सौ बट्टा पच्चीस गुणा पचहत्तर, ठीक है जी, पच्चीस तीन पचहत्तर, साढ़े चार सौ। एक तो ये तरीका है। आगे आपके पास में आंसर क्या किया गया भाई, कि क्या पूछ रहा है आपसे, क्या बोल रहा है, पच्चीस परसेंट डिस्काउंट जो है वो डेढ़ सौ के बराबर है, एक परसेंट जो है वो डेढ़ सौ बट्टा पच्चीस यानी किसके बराबर हो गया भाई, छह के बराबर हो गया, तो पचहत्तर कितने के बराबर हो गए, पचहत्तर परसेंट किसके बराबर हो गए, पचहत्तर को छह से मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना आ गया जी, साढ़े चार सौ रुपये आ गया। क्लियर है ये चीज?
अब दूसरा तरीका देखिए आप इसमें ना, क्रॉस मल्टीप्लाई करने का लगभग ऐसा ही है। ये क्या बोल रहा है कि 25% किसके बराबर है, डेढ़ सौ रुपए के बराबर है। अब क्या पूछ रहा है कि आपको क्या पूछ रहा है, how much has been paid, पचहत्तर परसेंट पे किया गया है, मानते हैं ना, तो भाई ये कितने के बराबर होगा जी, यही है आंसर, यही है। आप इन चीजों को जब लिखना सीख जाओगे ना तो चीजें अपने आप समझ में आ जाएंगी। ये क्या बोल रहा है भाई, पच्चीस परसेंट डेढ़ सौ के बराबर है तो पचहत्तर परसेंट कितने के बराबर है, लो ये लिख दिया हमने, पच्चीस परसेंट इतने के बराबर है तो पचहत्तर परसेंट इतने के बराबर है। आपसे यह पूछ लिया गया होता कि इसकी खुद प्राइस कितनी है, सौ परसेंट थी भाई प्राइस, तो सौ परसेंट जो है वो अक्स के बराबर है। और पूरी प्राइस आप निकाल करके देखिएगा, पच्चीस एक्स इज इक्वल टू डेढ़ सौ गुणा सौ, और पच्चीस को उधर लेकर के जाएंगे तो क्या आ जाएगी जी, आ जाएगा जी छह, छह सौ रुपये उसकी प्राइस है। डेढ़ सौ रुपये का डिस्काउंट मिला था ना, निकाल लीजिए, साढ़े चार सौ आ जाएगा। कैसे भी कर लीजिए भाई, आप कहीं भी मात नहीं खाने वाले। ये लैंग्वेज आप एक बार समझ गए ना शॉर्ट ट्रिक्स की, शॉर्ट ट्रिक ऐसे नहीं बनी हुई हवा में, कॉन्सेप्ट है उनके पीछे और स्ट्रॉन्ग कॉन्सेप्ट है। कैसे बना हुआ है, पच्चीस परसेंट डेढ़ सौ के बराबर है तो पचहत्तर परसेंट कितने के बराबर होगा। क्यों भाई पचहत्तर परसेंट क्यों, पचहत्तर परसेंट तो पे किया आपने, ठीक है ना। सौ परसेंट कितने के बराबर होगा, सौ परसेंट क्यों भाई, पूरी प्राइस कितनी है जी उसकी, क्लियर है। एक क्वेश्चन और देखते हैं बस केवल आज के सेशन का ना, थोड़ा सा अलग टाइप का क्वेश्चन आ गया है, रेशियो से रिलेटेड भी है, तो हम देखते हैं इन चीजों को ना। क्या कह रहा है क्वेश्चन में, if the difference between two numbers is 75% of their sum, यानी दो नंबर हैं, अलग अलग नंबर हैं, एक एक्स है एक वाई है, उनके बीच का जो डिफरेंस है, यानी कि उनके बीच का जो डिफरेंस है, डिफरेंस क्या हो गया अभी, एक्स माइनस वाई हो गया, ठीक है, दो नंबर मान लिए हमने एक्स और वाई, एक्स माइनस वाई हो गया। अब क्या कह रहा है, उनका जो डिफरेंस है वो क्या है, 75% है, किसका भाई, उनके सम का, यानी सम क्या है भाई, एक्स प्लस वाई है, ठीक है ना। अब इस लैंग्वेज को समझिएगा, ये जो डिफरेंस है वो किसके बराबर है, लेकिन दो, उसके सम के बराबर थोड़ा ना है, इसके सम के 75% के, तो 75% निकालिए ना, x प्लस वाई का 75%। क्लियर है क्या आपको ये चीज, क्लियर है क्या? X minus y is equal to x plus y into seventy five upon hundred. Larger number और स्मॉलर नंबर का रेशियो क्या है? लार्जर नंबर कोई ना कोई है उसके अंदर से एक, स्मॉलर नंबर दूसरी है कोई ना कोई एक, लगता है कि शायद एक्स ही हो सकता है। और हमने जब लगता है क्या है, जब हमने बोल ही दिया यहां पर कि एक्स में से माइनस वाई हो रहा है, ठीक है ना, तो ऑब्वियस सी बात है एक्स ही है लार्जर नंबर, आपने खुद ने बोल दिया तो कोई दिक्कत नहीं जी। X minus y is equal to क्या हो गया जी, पच्चीस तीन पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, three x plus three y upon four.
इधर ले आइए जी, four x minus four y is equal to three x plus three y, ठीक है। एक्स को एक साइड ले लेते हैं, वाई को एक साइड में ले लेंगे, इसको एक्स को लेकर के आएंगे तो एक्स रह जाएगा, इज इक्वल टू वाई इधर लेके जाएंगे तो सेवन वाई हो जाएगा जी। आपको क्या पूछ रहा है, इनका रेशियो पूछ रहा है, रेशियो हमने ऑलरेडी बता रखा है, upon x is ratio y का मतलब ही क्या है, एक्स अपॉन वाई है, और एक्स अपॉन वाई का देखने का आपके यहाँ मौका है यहाँ पर, तो क्या हो गया जी, सात बटा एक, एक्स और वाई का रेशियो जो सात एक का रेशियो है, सात एक का रेशियो है। क्वेश्चन को वापस समझिएगा भाई, आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन क्या बोल रखा है, दो संख्याओं का अंतर, ये जी बड़ी नंबर कौन सी है, ऑब्वियस सी बात है एक्स है, हमने लिख दिया है, जब मानोगे तो आप माइनस थोड़ा ना मानोगे किसी नंबर को, कोई बात नहीं, एक्स ही बड़ी नंबर है, ये बराबर है किसके, इनके सम के, पॉसिबल नहीं है सम के बराबर है, लिखा इसने सम का 75% निकालो जी, इसका 75% आपने निकाल लिया, ठीक है जी, तीन चार पच्चीस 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 हो गए सौ, ये बराबर हो गया। इक्वेशन आपके पास में आ गया ना, x minus y is equal to क्या हो गया भाई, थ्री मल्टीप्लाई होगा दोनों नंबरों से, three y upon four, four इधर इनसे मल्टीप्लाई हो जाएगा, four x minus four y is equal to three x plus three y. X x को एक साइड कर लीजिए, थ्री एक्स इधर आकर माइनस हो जाएगा तो चार में से तीन जाएंगे तो एक एक्स बचेगा, वाई को उधर ले जाइए माइनस में, उधर जाकर प्लस का हो गया सेवन वाई हो गया, आपके पास में एक्स अपॉन वाई आ गया सेवन अपॉन वन। ये पूछना था आपको larger number to smaller number, ये यहां पर ये भी ध्यान देने वाली बात है, larger number to smaller number, smaller number to larger number आपसे पूछ लेता तो वाई अपॉन एक्स हो जाता, मतलब उल्टा हो जाता, फिर एक साथ हो जाता, ठीक है ना। आपके पास तो एक्स अपॉन वाई की वैल्यू आई है, एक्स अपॉन वाई क्या हमने क्लियर कट सिखा रखा, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके पास लिंक है, एक्स अनुपात वाई को हम क्या लिख सकते हैं भाई, एक्स बटा, इसका मीनिंग यही है, इसका मीनिंग ही यही है, clear cut, x is to y ratio का मतलब ही क्या है, x upon y. We hope आप लोगों को चीज़ें समझ में आ रही हैं, और हम कह रहे हैं आप लोगों से बार बार DSSSB जो है डिमोटिवेट नहीं करना चाह रहे, केवल पढ़ने के लिए बोल रहे हैं और थोड़ा सा पढ़ने के लिए बोल रहे हैं। हमने हमेशा कहा है, हमने कभी नहीं कहा आठ घंटे दस घंटे बारह घंटे कोई पढ़ पा रहा है हम उसको मना भी नहीं कर रहे हैं, हम इतनी पढ़ाई की जरूरत नहीं है, पढ़िए आप, बेशक पढ़िए, जितना ज़्यादा पढ़ोगे ऑब्वियस सी बात है उतनी ज़्यादा चीज़ें हैं ना वो आपको रिजल्ट देंगी। लेकिन nursing के फील्ड में अभी तक का जो कंपटीशन है उसमें इसमें इतना ज़्यादा पढ़ने की आपको ज़रूरत नहीं है, कतई ज़रूरत नहीं है भाई। ये चीज़ें पढ़ोगे चीज़ें ले जाएंगे आपको। सेशन में इतना ही, मिलते हैं वेरी नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you.